36 गार की माताओं बेहनों के लिए मेहतारी न्याई योजना लागू करेंगे जिसमें प्रती सिलिंडर के रीफिल करने पर रीफिल करने पर 500 रुपे की सबसिडी आपको दी जाएगी कॉंग्रेस सरकार बनते ही प्रदेश के 49,63,000 रुप भोकताओं में से 42,000 रुप भोकताओं जिनकी खपत 200 यूनिट बिजली से कम है उनका बिजली बिल पूरी पूरी तरह से माफ होगा बाकी 7,63,000 रुप भोकताओं को 200 यूनिट तक बिजली मुफ्ट मिलेगी महिलाओ द्वारा संचालिट स्वैम सहायता समू के कर्ज को माफ किया जाएगा और महिलाओ द्वारा सक्षम योजना अंतरगत लिये गए रिन को भी माफ किया जाएगा 700 नए ग्रामीन और योगिक पार्क बनेंगे अभी 300 पार्क हैं आगे 1000 ग्रामीन और योगिक पार्क हो जाएगे राज के सभी 6000 सरकारी हायर सेकंडरी और हाइ स्कूल को स्वामी आत्मानंद इंग्लिश और हिंदी मीडियम स्कूलों में अपग्रेड किया जाएगा बहुत बढ़िया घोचना है यह सडक दुरगटना और अनिया कस्मिक दुरगटनाओं के लिए में 36 गार निवासियों को निशुक स्वास की सुविधा मिलेगी परिवहन व्यवसाई से जुड़े 6000 से अधिक वाहन मालिकों के 2018 तक से 726 क्रोड राशी के बकाया मोटर यान टैक्स ब्याज के कर्ज की माफी की जाएगी सरकार बनते ही किसानों से तीवरा को भी MSP में MSP में खरीदा जाएगा झाल झाल झाल